हलो प्यारे बच्चो वेलकम बेक टू और आज इस वीडियो में बच्चो हम डिसकस करने वाले हैं वक्षीट नमबर 26 फोर क्लास एट्स इंग्लिश की बच्चो यह वक्षीट है जो आपके लिए 28 दिसंबर 2020 के लिए शेडूल की गई है डारेक्टरेट ओफ एडुकेशन की और से आज की वक्षीट में बच्चो हम लेसन इस जॉडियो करेंगे और बेटा भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और बैल आइकन भी प्रिस कर ले ताकि आप बच्चो को हर वीडियो की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे तो लेट स्टार्ट लेसन दिस जॉडियो के साथ निकल पड़ा है और उसने मिल विल को वापिस जाने के लिए बोला है यह पार्ट आपका गीवन है पुट्ध सेंटेंस इस इन दा करेक्ट ओर इन दा ब्लैंक्स बिलो तो बेटा आपको यह फाइव सेंटेंस की विन है आपको इनको एक पटि सीन कौन सा था उसके बाद नेक्स सीन ऐसे इनको आपको ओर्डर में लगाना है तो फॉस दिया गया है देखे पैनी इसमें देखे फॉस्स क्या था फॉस आएगा नंबर थ्री फॉस मदर वास खिल तो नंबर थ्री यानिस सबसे पहले क्या हुआ था फॉन की जो मदर थी वो जो है मर गई थी ठीक है उसके लिए एंटिडोट बनाया था ना जोड़ी ने अपने फादर के लिए जो स्नेक ने जो इसको बाइट कर लिया था तो थर्ड जो है वो फॉस्ट नंबर पे आएगा एंड थर्ड के बाद क्या हुआ पेनी फैल्ट उसके बाद देखे थर्ड के बाद आएगा यहाँ पर फॉस्ट क्या है कि जब मदर उसकी मर गई थी फॉन की उसके बाद क्या हुआ पैनी फैल्ट है जो है जो फॉन था उसके अपने फादर पैनी से उसको घर लाने के लिए कहा था ठीक है उसके बाद देखे next के आएगा next आएगा बेटे fifth one jody's mother was turned at what jody has said और जब उसने ये बात कही घर लाने की तो jody की जो mother थी वो जो है वो क्या हो गई एकदम surprise हो गई कि वो जो है phone को घर लाने के लिए कह रहा है तो उसके बाद आएगा number fifth after that देखिए उसके बात क्या हुआ number two आएगा mill will offer to give a right to jody to find the phone तो mill will ने उसका offer किया था कि मैं तुम्हारे साथ चलूँगा phone को ढूनने के लिए तो फिर क्या आएगा number two और उसके बाद आएगा number four jody sent mill will back और जब jody जो है वाँ पहुँच गेते forest में तो उसके बाद jody ने mill will को वापस जाने के लिए बोला तो last में आएगा number five तो यह आपका जो है in sentences का order रहेगा third after then first then fifth and then बिटा fourth आएगा ठीके then क्या आएगा fourth यहापे fourth आएगा third first fifth second and then fourth यह जो है आपका यहाँ पर क्या रहेगा correct order होगा next देखे अब हम इसको read करेंगे read the following passes from the lesson lesson से read करेंगे बिटा part two continue he waited for the sound of the hooves to end and then cut to the right jody जो है वो wait कर रहा था कि जो hooves हैं hooves यानि जो खूर हैं किसके horse के कि उनकी आवाज आनी बंद होए और वो जो है चले यानि वो मिल बिल के वापिस जाने का wait कर रहा था so he waited for the sound of the hooves to end end यानि खतम होना then cut to the right और जैसे उसको आवाज आनी बंद हुई उसने जो है right की तरफ cut ले लिया यानि वो right की तरफ मुड़ गया now the scrub was still इसका मतलब कहा है बिटे scrub का मतलब क्या होता है the scrub was still यानि बिलकुल एकदम silence था बिलकुल clear था कोई भी नहीं था वापि ठीक है now only his own crackling of twings sounded across the silence और silence में जो आवाज आ रही थी वो किसके आ रही थी वो crackling of twings sounded ठीक है यानि वो जो twings और crackling वो चल रहा था जो जाडियों के आवाज थी के वल वही आवाज वहाँ पर आ रही थी जो जोड़ी आगे बढ़ रहा था he wondered for an instant if he had mistaken his direction एक समय के लिए थोड़ा सा वो घबरा गया एक instant होता है न एक शन के लिए थोड़ी सी देर के लिए वो wondered यानि एक दम घबरा गया कि कहीं वो गलत डारेक्शन में तो नहीं जा रहा है now then a buzzard rose in front of him उसके बाद एक buzzard buzzard क्या होता है बाज उसके सामने कौन आया जो है बाज जो है उसके सामने आया and flapped into the air और उसने air में अपने जो wings हैं उनको flap किया now and flapped into the air and he came into the clearing under the ox अब वो जो है जोडी था वो क्या हुआ वो ओक के ट्री के नीचे जो है एक दम से आ गया buzzard set in a circle around the carcass of the dog अब वहाँ पे देखिए उन्होंने dog को मारा था ठीके female deer है dog उसको मारा था तो उसकी dead body वहाँ पे थी तो बेटा जो dead body ऐसे पड़ी होती है तो जो जो बाज हो गए रहे हैं वो क्या करते हैं वो सब उसको फाड के खा जाते हैं मीच जो है उसका ठीके तो यहाँ पर वैसा ही है आप diagram में भी देख पारे हैं बेटा कि जो यहाँ पर buzzard है वो सारे ऐसे circle में बैटे हैं बीच में dog की body है और वो क्या करना चारहे हैं उसको खाना चारहे हैं now they turn their head on their long scumvy necks and hissed at him they turn their head उन्होंने अपना head जो है वो क्या किया उन्होंने अपना head मोड कर जैसे और अपनी long scumvy necks है यानि इनकी जो neck है वो बड़ी लंबी-लंबी होती है थोड़ी तो उससे जो है उसने क्या किया जो जो जोड़ी है उसके उपर hiss किया and his dreading hiss यानि ऐसे आवाज निकालते है ना हिश की तो उन्होंने कुछ आवाज जो है एक तरह से उसकी तरफ hiss किया यानि उसकी तरफ एक दम से ऐसे अपनी गरदन को पुश किया ठीक है he threw his bow at them और उसने जोड़ी ने किया किया जो उसके पास bow थी bow का मतलब क्या होता है यहाँ पर bow होती है branch branch of a tree ठीक है शाखा आप कह सकते हो छोटी सी टहनी आप कह सकते हो तो उसने जो है he threw his bow at them और उसके पास जो एक तहनी थी वो उसने उसकी तरफ फेक दी and they flew into the adjacent tree और वो क्या हो गया वो वहाँ से उड़कर एक tree के उपर जो है बैठ गए ठीक है यानि वो सारे ऐसे बैठे हुए थे तो उसने जो आड़ी ने क्या किया कि एक जो शाखा है ट्री की ठीक है एक टहनी है उसको इनकी तरफ ऐसे फेक दिया फेकने से क्या हुए यह सारे एकदम से उड़ गए उड़के एक पेड़ जो साइड में पेड़ था एडजिसेंट एडजिसेंट का मतलब होता है नियरवाई तो नियरवाई जो ट्री था उसके उपर वो ट्री है दा सेंड शॉड लार्ज कैट प्रेंट बट बिग एक एड़ फ्रेश एंड लेफ्ट दा डो टूदा कैरियान बर्ड अब देखें जो सेंड है सेंड यानि महां का जो रेत है वह उसके उपर कुछ फुट्प्रिंट्स बने हुए हैं दा सेंड शॉड यानि जो से जो बिग कैट होती है टाइगर है वो जो है फ्रेश मीट खाते है वो जो है ऐसे आप कह सकते हो कि ओल्ड मीट को वो नहीं खाते जो बिग कैट है वो फ्रेश मीट खाते है और यानि वो आय तो है इसको डोग को खाने के लिए यानि वहां पर बड़े बड़े बड़ी कैट यानि टाइगर के जो foot prints हैं वो तो वहाँ पर हैं यानि वो आयतों हैं लेकिन उन्हें डॉग को खाया नहीं क्यों नहीं खाया कि वो जो है fresh meat खाते हैं उके वो उन्होंने इसलिए उन्होंने डॉग को नहीं खाया और वो किसके लिए छोड़ दिया carry on birds यानि जो यह इस तरह का मतलब होता है इसे हटा ना उसने जो है वहां पर जहां पर उन्होंने फॉन को देखा था वहां की grass को ऐसे हटा के देखा इडिद नोट सीम पॉसिबल डाट इट वाज ओनली अस्टरे अब जो उसको ऐसा लग नहीं रहा था कि यह कल की ही बात है यानि बिलकुल ना कोई footprints है ना वहां पर कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है ठीक है it did not seem possible that it was only yesterday the phone was not there कि वहां पर phone नहीं है he circled the clearing there was no sound no sign अब उसने देखा उसने जो है बिलकुल वहां पर कोई आवाज नहीं है कोई sound नहीं है कोई ऐसा sign नहीं है जिसे वो phone को जो है ढूंड सके the buzzard clacked their wings अब जो buzzard है यानि जो बाज है उन्होंने भी अपने क्या किया wings को फिर से फैला दिया impatient to return to their business अब impatient है वो impatient या नहीं उनके अंदर patience खतम होता जा रहा है जिके उनको सामने खाना दिख रहा है तो वो patience कैसे रखेंगे तो वो क्या हो रहे है impatient हो रहे है to return to their business business क्या है उनका खाना खाना तो अपने business पे अपने काम पे अपना काम करने के लिए वो impatient हो रहे है he return to the spot where the phone had emerged and drop on all fours studying the sand for the small hoof prints इसमें क्या कहा आगा बेटे देखो he return to the spot कौन लोट के आया he return यानि जो जो जोड़ी है वो spot पे आया कौन से spot पे where the phone had emerged जहाँ पे उन्होंने phone को उस समय बिलकुर एक्दम छोड़ा था and drop on all fours ठीक है and studying the sand for small hoof prints और वहाँ पे जो निशान थे यानि अब phone जो है वहाँ से कहीं गया होगा तो उसके निशान मिलने चाहिए sand के अंदर छोटे छोटे पैरों के निशान मिलने चाहिए ठीक है न इसलिए का गया small hoof prints यानि उसके छोटे छोटे पैरों के जो hoofs के निशान है prints हैं मिट्टी के अंदर वो मिलने चाहिए बट अब क्या है अब रात को बारिश हुई होगी head washed away रात को बारिश जो हुई थी उसने सारे के सारे निशान वो जो है ट्रेक के ट्रेक यानि जो रास्ता है जहां से वो गया होगा उसको भी दो दिया except those of cat and buzzard और केवल निशान किसके थे वहाँ पे cat और जो buzzard है यानि जो चील है उनके पंजो के निशान है और बिटा जो tiger आया होगा खाने के लिए उसके जो है big cat के वहाँ पर केवल footprints हैं और उसको phone के footprints नहीं मिले क्योंकि रात को बारिश आई थी और उसने सारे निशान उसके दो दिये ठीक है तो ये थी बिटा आज का paragraph इसमें आपने देखा कि किस तरह से जो जॉड़ी है वो phone को ढूंबने की कोशिश कर रहा है और इसमें जो है बताया गया है कि जो big cat है वो fresh फ्रेश खाती है तो वो जो है बाकी अगर फ्रेश नहीं होती है तो वो carry on bird के लिए छोड़ देते हैं आप करेंगे बिटा यहाँ पे देखे फिलप्स दिये गई है इनको हम करेंगी C part यह आपका fill in the following blanks using the hints below तो first दिया गया है who was it with that went away on the horse तो horse से जो है कौन वापिस चला गया था mill will penny, mill will और jody तो विटा कौन गया था horse पे वापिस mill will गया था यह आपका answer हो जाएगा यह कर लेजिएगा mill will उसके बाद देखे second है jody was trying to find jody किसको ढूणने की कोशिश कर रहा था jody was trying to find the fawn fawn को ढूणने की कोशिश कर रहा था the fawn third है jody had come to the place where jody had come to the place where there was a stream of water and he had seen the fawn कहा यह jody बेटर देखने के लिए वो आया जहाँ पर उसने fawn को पहले पिछले दिन देखा था ठीक है तो he had seen the fawn यह वाला answer हो जाएगा यह वाला आप यहाँ पर answer लिखेंगे next देखे नमबर 4 jody got rid of the buzzard by throwing his तो jody ने जो है buzzard उनको कैसे बगाया by throwing his dash at them ball फैकी या ball फैका तो बेटा उसने ball फैका थे ना branch फैकी थी wood जो है उसके पास जो थी है छोटी सी लकडी जो थी वो फैकी थी उसने b-o-u-g-h उसके बाद देखे नमबर 5 whose footprints did the sand show sand ने जो किसके footprints दिखाए buzzard, fawn, big cats किसके दिख रहे थे whose footprints did the sand show तो sand जो है वो big cats के जो है उसके क्या थे वहाँ पे footprints थे उसके बाद देखे number 6 what did the buzzard do on sing jody जब उन्होंने buzzard जो बाद थे उन्होंने jody को देखा तो क्या किया उन्होंने क्या किया they hissed at him ठीक है उन्होंने उसके उपर ऐसे जो है होता है ना उसकी तरफ ऐसे एकदम से गर्दन ऐसे हिस करना तो उन्होंने अपनी गर्दन को उसकी तरफ हिस किया now why did the buzzard clack their wings buzzard जो है उन्होंने अपने wings को clack किया क्यों फटफड आया to give joddy direction joddy को direction देने के लिए या to return to their business to return to their business अपना business पर वापिस आने के लिए यह अप उस जो female deer है dog उसको खाने के लिए next देखे बिटा find a word from the above extract which means आपको जो उपर हमने अभी extract पढ़ा है न पेसे उसमें से nearby का meaning है आपको find out करना है और a large branch of tree तो उसको जो है हमें find out करना है तो a large branch of tree तो क्या है बो है ठीक है बी ओ यू जी एच बो और nearby होता है पेटा adjacent तो आप यहां से लिख लिए मैं आपको उपर बता देती हूं nearby देखे यहां पर हमने पढ़ा था न nearby adjacent तो यह यह है a d j a c e n t यह आपका first का answer हो जाएगा a d j a c e n t adjacent ठीक है और second का क्या हो जाएगा second का हो जाएगा b o u g h यह आपका second का answer हो जाएगा b o u g h adjacent मतलब nearby and bo means that is a branch of a tree तो यह आपका second का answer होगा तो यह होगी बेटा आपकी आज की English की worksheet for class 8 आई हो बेटा आपको यह worksheet clear है कोई doubt है तो comment section में comment करके पूच सकते हो वीडियो अच्छी लिगी तो बेटा like share जरूर से कर दीजिए channel को subscribe कर एड़ी ये and thanks for watching have a nice day